असुमा बदल गई कहानी उस घर की है जहां बहू और बेटी को एक माना चाता था लेकिन फिर और शिखा बेटा तो रसोय में क्यों गुसी रहती है जा रोटी मैं बना लोगी नहीं नहीं माजी आप बैजी बस सारा खाना बनी गया है श्वेता को बोल देती हूं वो खाना लगा देगी सबका सौरी भावी मेरे पास वक्त नहीं है मा मुझे पैसे देना पारलर जाना है आँ हाँ चली जाना भावी को भी ले जाना वो भी जाने को बोल रही थी पारलर पर पहले नाम मतद कर दे कि खाना लगाने में देख मा वो बहु है उसे बहु रहने देना इतना सर पर मत चड़ा भावी को श्वेता जाला मत बोला कर बहु और बेटी में कोई फर्क नहीं होता है जा जाकर काम कर ननत को मा का भावी से इस तरह प्यार करना बेलकुल अच्छा नहीं लगता वो बार- किसी ना किसी तरह मा को भावी की खिलाब भड़काती रहती लेकिन कोई फाइटा ना होता एक रोज हाँ हाँ मा हम लोग जा रहे ना गोवा अच्छा जी भावी ने तो हमें बताया भी नहीं वैसे तो सारी पंजायत करती है ये गोवा वाली बात क्यों शुपा गई हमसे अरे क्योंकि उसे खुद नहीं पता था बेहन मुझे टिकट सस्ती मिल रही थी तो मैंने बुक कर दिया हाँ शिखा टाकिंग कर ले संडे हम जा रहे हैं गोवा दो पेर में शिखा टाकिंग कर रही थी किस सास आ जाती है ये क्या बहू सारिया अरे गोवा जा रही है घूमने या फिर शादी में माई के हैं माजी ऐसा कुछ है ही नहीं समझ में नहीं आरा क्या रखूं कपड़े में अरे तेरी और श्वेता के साइस तो एक ही है उसके कुछ माडल कपड़े ले आगर लाटा दे ना शीखा, श्वेता के पास जाती है और उससे कपड़े मांती है ना जी ना, मैं अपने कपड़े ना दूँ, वैसे भी फैल जाएंगे मेरे कपड़े, बहुत महेंगे वाले है शीखा, मुँ लटका कर कमरे में आ जाती है, तो साथ कहती है शो सयाः हो जा, पुझे मैं शापे चरा करना दूँ, वहां बस फिर क्याता है, साथ पभू निकल जाते हैं माकेच और एक से बढ़कर एक ड्रेस खरिद कर घराते है पहले बता देती कि नए कपड़े दिलाने वाली है भावी को, तो मैं अपने ही दे देती थी ना भावी को, मुझे दिला देती नए कपड़े एक श्वेता, मुझे बार का मतलब सब के साथ रहना होता है, ना इसर्फ अपना तोजना, लैसे भी तुझे अच्छे संसार सीधाई जाएगे, और नहीं बात कम लोगे तो शिखा, आज से घर पर भी तुम मॉडल कपड़े ही पहने की, और इस दबती ये के साड़ी वाली नपेटी तुझे अज क्या था, नहीं तो श्वेता और शिखा एज जैसे रहते, एक बाद परोसना आदी अरे बीटा, अपनी मा को तो बलाना ज़रा बात करनी है ये बेटी नहीं बहू है, गर में समय एक जैसे ही रहता है तो मेरी बेटी भी बड़ी होक नहीं है, कोई रिष्टा हो तो ज़रूर बताना परोसन रिष्टा लेकर उन लोगों के घर आती है, तब श्वेता की होने वाली सास कहती है तो ये घर है, कितने मंसिल का है और ये बहू ने आपकी क्या पैन रखा है, जीन स्टाप अरे भई, साड़ी वाड़ी नहीं है, क्या इसके पास देखिए, सर भी है, तो साड़ी में बहू कैसे लालज करते वैसे पैन दी है, साड़ी भी देखिए, हम लोग ठेरे पैसे वाले लोग कोई कमे नहीं है हम लोगों के पास पैसों की बहुत पैसे है, जमीन, नौकर, चाकर, कार सब कुछ है लेकिन घर में संसकार ही बहुँ चाहिए समझ रही है ना सास कुछ कहती कि श्वेता बोल परती है हाई रे, नौकर, चाकर से लेकर जमीन, कार, पैसा हाँ, मुझे रिष्टा मंजूर है मंजूर है मुझे अरे रोकचा श्वेता, मैं बात कर रही हूँ ना देखिए, हम लोगों के घर इतनी आजादी नहीं मिलेगी अरे हाँ, कर दे ना मा हाँ, कर दे जल्दी से सास क्या करती बेटी की शादी ऐसे घर में कर देती है जहां ना उनके विचार मिलते है और नहीं आचार शादी की बाद एक रोज कून पर श्वेता बेटा, एक बार घर आजा बहुत दिल करता है तुझे देखने का मा, वो घर पर बहुत काम होता है कैसे आओ, बड़ा घर है लेकिन आने जाने वालों की लाईन ही लगी रह दिये बेटा, मैं तो जान भी थी उस घर का हाल लेकिन तुही नहीं मान वही थी मा, देख हर घर का यही हाल है तेरी बेटी को यहां घूंगट अटाने की परमिशन नहीं है और एक तरफ भावी स्कर्ट पैन कर घूम रही है पिटा, मुझे क्या बता था कि मेरी बेटी को सुसुराल के नाम पर प्रिजरा दे जाएगा अच्छा मा, फोन रखती हूँ सास को गर्मा गर्म रोटी खिलानी है तुम लोगों की तरह नहीं कि एक रोटी बनाओ, एक सबजी बनाओ फिर सारा दिन फ्री हो कर घूमो सास फोन तो रख देती है लेकिन सोच में पढ़ जाती है कि एक तरफ बेटी, जिसे कोई आजादी नहीं वहीं दूसरी दरफ बहु जिसे देखकर लगता ही नहीं कि इसकी शादी भी हुई है अगली रोज शिखा, अरे ओर शिखा हा मा, क्या हुआ कुछ चाहिए आपको, मैं जिन जा लेगी जिन की कपड़ों में बहु को देखकर सास को गुंगट में अपनी बेटी का खयाल आता है बहु का अजीब लगता है वो समझ नहीं पाती कि जो सास कल तक इतनी सपोर्टी थी उन्हें अच्छानक से क्या हो गया वो किचेन में जाती है गरम रोटी के साथ दो तरफी सबजी, राईता, सलाथ सब लेकर साथ के पास आती है पर माजी, रोटी खाती किस से आप? सबसी तो बनानी थी ना? आप बूह हो उपर गई बेरी-बेरी का हिस से बहु अंदर चले जाती है, थोड़ी देर में श्वेता खराती है अरे शिका चलती से चाहिना, बखान सला देरे में की आई है अरे नहीं-नहीं मा, ड्राइवर बाहर खड़ा है, मैं तो घर का कोई सामान खरिदने के बाहन ही यहां आ गई हूँ, मुझे जाना होगा अरे बेटा, पर कितने तिनों बार देख रही हो तुझे, तुझे नहीं आ जाना तो चाम दिन के लिए आ जाओंगे मा, जब मेरी सास मरेगी तब, मैं तो रोज मननत मानती हूँ कि मेरी सास मर जाये तो अच्छा है अच्छा चले, जा रही हूँ मा क्या बाद है, आई जिम नहीं आई यार ये सास नहीं होती है, यार ये सास नहीं होती है मैं तो कहती हूँ दुहिया जल्दी मरे और तो आराम से जीए शिखा को सहली की बाद पर गुस्सा आ जादा है मा की मारी की कौन सा विच्छे दुआ मांगता है मारी आगे से ऐसी बाद देसा में मत करना हूँ हमारे ग़र की शोगा ही मा है, क्या हुआ जो थोड़ी सक्ति दिखा रही है उसमें भी कोई ना कोई उनकी भलाई ही होगी मैं तो कहती हूँ भगवान मेरे जैसे सास सब को दे जो सिर्फ मा की तरह है सास वाली तो कोई बाद यी नहीं है उनमें सास ये बात सुन रही थी उनकी आख में आसू आ जाते हैं कि क्यूं वो बेटी की किस्मत में बहु को भी भागेदार बना रही थी